खबर यूपी के बिजनौर से है, जहां एक भाई ने अपने बहनोई सहित पांच अन्य लोगों पर अवैध संबंधों का विरोध करने और दहेज की मांग करते हुए बहन की हत्या करने का मुकदमा दर्ज करवाया है। पुलिस अधीक्षक ने यह बताया कि ग्राम तरकोला निवासी जियाउल हसन ने रिपोर्ट दर्ज करवाई कि उसकी बहन नरगिस का विवाह नगीना थाना इलाका निवासी अदनान के साथ हुआ था, जो शादी के बाद से ही दहेज के लिए उसे परेशान करता था, जिसे लेकर कई बार बिरादरी की पंचायत भी हुई और इस दौरान ही अदनान के किसी अन्य महिला से अवैध संबंध हो गए। इस पर उसे उलाहना देने पर अदनान और उसके परिजनों ने मारपीट की। पीड़ित ने आरोप लगाया कि आरोपी ने दो मई की रात को उसकी बहन का गला दबाकर हत्या कर दी। इस पर मृतका के भाई की ओर से हत्या का मामला दर्ज कर जांच भी शुरू कर दी गई है।